Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो देखो आज हम हिंदी और इंग्लिश के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस देखो आपके प्रीवियस एग्जाम्स में ही पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो देखो इससे पहले हम पार्ट वन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने हिंदी और इंग्लिश के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा था। तो अगर आपने वो वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर हिंदी इंग्लिश क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियोज़ को देख लें। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल Letsprepare पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव से हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव से लेकर के थर्टी नाइन तक आपको शुद्ध शब्द यहाँ पर चुनना है। तो क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन है थर्टी फाइव। तो देखो क्वेश्चन है थर्टी फाइव, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, अभ्यास यहाँ पर बिल्कुल शुद्ध शब्द है। क्वेश्चन देखो थर्टी सिक्स, सो थर्टी सिक्स का ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा, परमात्मा बिल्कुल जो है तो शुद्ध शब्द है। क्वेश्चन देखो थर्टी सेवन, सो थर्टी सेवन में राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, घंटा जो है तो यहाँ पर बिल्कुल शुद्ध शब्द है। क्वेश्चन देखो थर्टी एट, सो थर्टी एट का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, रणभूमि यहाँ पर शुद्ध शब्द है। क्वेश्चन देखो थर्टी नाइन, सो थर्टी नाइन का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, निष्ठा यहाँ पर बिल्कुल शुद्ध शब्द है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा फोर्टी से लेकर के फोर्टी फोर तक आपको जो है तो संधि यहाँ पर बतानी है। ओके, तो आपके पास संधि दे के रखी है तो उसका आपको जो है तो अर्थ बताना है। देव प्लस आलय, तो देव प्लस आलय मीन्स देवालय, ऑप्शन सी यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, सूर्य प्लस उदय, सो सूर्य प्लस उदय इज इक्वल टू सूर्योदय, ऑप्शन सूर्योदय ऑप्शन ए यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा फोर्टी टू है, मृत प्लस मय इज इक्वल टू, सो मृत प्लस मय इज इक्वल टू फोर्टी टू का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए मृण्मय, ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, वी प्लस अतीत का देखो संधि यहाँ पर क्या होगी, तो वी प्लस अतीत इज इक्वल टू व्यतीत, ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा फोर्टी फोर है, अनु प्लस एषण is equal to, so forty four का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी अन्वेषण, ऑप्शन सी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। बाकी देखो अग, अगर अभी तक आ, आपने हमको टेलीग्राम और इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो आईडी जो है तो डिस्क्रिप्शन में दे के रखी हुई है, आप वहाँ पर जाकर के हमें फॉलो कर सकते हो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा फोर्टी फाइव है, क्वेश्चन फोर्टी फाइव से लेकर के फोर्टी सेवन तक देखो आपको जो है तो शब्द का जो है तो तद्भव बताना है। ओके, तद्भव आपको बताना है। तो देखो क्वेश्चन हमारा फोर्टी फाइव है, कुठार का जो है तो तद्भव क्या होगा, तो देखो कुठार का तद्भव होगा कुल्हाड़ी, ऑप्शन सी करेक्ट। अगला क्वेश्चन, मुष्टिका का तद्भव क्या होगा, सो देखो मुष्टिका का तद्भव होगा मुट्ठी, ऑप्शन बी करेक्ट। अगला तुरंग का देखो आपको तद्भव बताना है, तो तुरंग का तद्भव हो जाएगा ऑप्शन सी घोड़ा। फोर्टी सेवन का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। ओके, क्वेश्चन हमारा 48 सो 48 से लेकर के 50 तक आपको उचित लिंग यहाँ पर बताना है। जैसे ठाकुर है सो ठाकुर का लिंग यानी कि आपको स्त्रीलिंग यहाँ पर बताना है तो ठाकुर का जो लिंग अपोजिट हो जाएगा वो हो जाएगा ठकुराइन। सो देखो 48 का राइट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी ठकुराइन। वैसे ही ननद का आपको जो है तो उचित लिंग बताना है, लिंग परिवर्तन यहाँ पर बताना है। सो 49 का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ननद का हो जाएगा नंदोई, ऑप्शन ए करेक्ट। अगला क्वेश्चन, बालिका का देखो आपको उचित लिंग बताना है। सो बालिका का क्या हो जाएगा? I think सभी को पता होगा, तो इसका राइट ऑप्शन है बालक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 51 है। देखो आजीवन में कौन सा समास होगा? अब देखो आजीवन में कौन सा समास होगा, तो ये होगा अव्ययी भाव समास, ऑप्शन डी यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, पीताम्बर में कौन सा समास होगा? अब देखो पीताम्बर में कौन सा समास होगा, तो ये होगा बहुव्रीहि समास, ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, सो क्वेश्चन नंबर 53 से लेकर के 55 तक आपके पास जो है तो आपको भाववाचक संज्ञा यहाँ पर चुननी है। आपके पास शब्द दिया गया होगा, आपको उसकी भाववाचक संज्ञा चुननी है। क्वेश्चन हमारा 53 है, कुमार की भाववाचक संज्ञा देखो क्या होगी? सो कुमार की होगी कौमार्य, ऑप्शन बी करेक्ट। अगला क्वेश्चन, शूर की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? सो 54 का ऑप्शन सी करेक्ट, शौर्य। 55 सु, सुहृद का जो है तो भाववाचक संज्ञा क्या होगी? तो इसकी भाववाचक संज्ञा होगी ऑप्शन बी सौहार्द, सौहार्द, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, अनुचर में देखो कौन सा उपसर्ग होगा? यहाँ पर उपसर्ग पूछा गया है, सो 56 का ऑप्शन ए करेक्ट। अनुचर में जो है तो अनु उपसर्ग होगा। आपको पता होगा उपसर्ग जो है तो आगे लगता है और प्रत्यय जो है तो पीछे लगता है, तो इसी वजह से जो है तो अनुचर में कौन सा उपसर्ग हो गया? अनु। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 57 है, परोपकार में देखो कौन सा उपसर्ग है? तो देखो परोपकार में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पर, ऑप्शन सी करेक्ट। अगला क्वेश्चन, कृपा में कौन सा प्रत्यय होगा? तो देखो कृपा में कौन सा प्रत्यय होगा, तो ये होगा आ प्रत्यय, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 59 है, विलास में कौन सा प्रत्यय होगा? तो देखो विलास में कौन सा प्रत्यय होगा, तो ये होगा आस, ऑप्शन ए डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको अभी बताया प्रत्यय जो है तो पीछे लगता है। अगला क्वेश्चन, विराम चिन्ह आपको यहाँ पर बताना है। सो देखो विराम चिन्ह ये यहाँ पर आपको दे के रखा है, सो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी उद्धरण, ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनको क्या कहते हैं? उद्धरण। अगले क्वेश्चन की बात करें, अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन हमारा 85 है। बाकी गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दें। क्वेश्चन हमारा 85 है, इनमें से कौन सा शब्द जो है तो पर्यायवाची नहीं है? तो कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है? सो 85 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अनिल यहाँ पर पर्यायवाची नहीं है। 86 यायावर का विलोम शब्द क्या होगा? देखो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में रिपीट होता है। तो यायावर का जो है तो विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका विलोम शब्द होगा स्थिर, ऑप्शन बी करेक्ट। अगला क्वेश्चन, रात्रि में विचरण करने वाला के लिए एक शब्द है, यानी कि वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको यहाँ पर बताना है। तो देखो रात्रि में विचरण करने वाला के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए एक शब्द होगा निशाचर, ऑप्शन डी करेक्ट।
क्वेश्चन हमारा 88 है, जो सदा साथ रहने वाला हो के लिए एक शब्द है। तो यहाँ पर भी वाक्यांश के लिए एक शब्द का क्वेश्चन है। जो सदा साथ रहने वाला हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? सो 88 का ऑप्शन ए करेक्ट, इसका एक शब्द होगा सनातन, ऑप्शन ए करेक्ट। अगले क्वेश्चन की बात करें, बाकी देखो जो भी मैं आपको आंसर्स यहाँ पर बताता हूँ वो ऑफिशियल आंसर की से मैच करके ही बताता हूँ। तो देखो क्वेश्चन हमारा 89 से लेकर के 91 तक आपको उपयुक्त विकल्प का चयन करना है। देखो आपके पास मुहावरे दिए गए हैं तो उसका आपको जो है तो अर्थ बताना है। तो मुहावरा क्या है? पलक पावड़े बिछाना। तो इसका जो है तो अर्थ क्या होगा? तो देखो इसका अर्थ होगा आदर से स्वागत करना, ऑप्शन डी करेक्ट। अगला क्वेश्चन, हाथ पांव फूलना। तो देखो इसका अर्थ क्या होगा? हाथ पांव फूलना का अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका अर्थ हो जाएगा भयभीत होना, ऑप्शन सी करेक्ट। अगला, ठन ठन गोपाल, इसका अर्थ क्या होगा? तो देखो ये सारे के सारे मुहावरे दिए गए हैं तो इनके आपको अर्थ बताने हैं। ठन ठन गोपाल का अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ होगा खोखला, ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर हम थोड़े से इंग्लिश के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। इसके बाद हम फिर से जो है तो हिंदी और इंग्लिश के कुछ और क्वेश्चंस को भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखो क्वेश्चन हमारा 196 है, our examination commences dash Monday next. हमारी जो परीक्षा है वो अगले सोमवार से शुरू होगी। तो इसमें जो है तो कौन सा, कौन सी प्रपोजिशन लगेगी? सो देखो 196 का ऑप्शन, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, on. Our examination commences on Monday next, option B correct. अगला question, entry dash this auditorium is ticket. So देखो entry to this auditorium is by ticket, option D यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। टिकट के द्वारा ही इस ऑडिटोरियम में जो है तो एंट्री ली जा सकती है, ऑप्शन डी करेक्ट। अगला question, I was delighted at your success, option A correct हो जाएगा। देखो ये तो पता नहीं कितनी बार आता है, 198 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन देखो 199, which one of the following is a correct sentence. तो करेक्ट सेंटेंस आपको यहाँ पर बताना है। सो 199 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, Ram sings a song, option B correct. ये वाला जो है तो बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट आपको बताना है पोजेसिंग अनलिमिटेड पावर्स का। पोजेसिंग अनलिमिटेड, अनलिमिटेड पावर्स यानी कि, यानी कि आप कह सकते हो असीमित शक्ति रखने वाला, बहुत सारी शक्ति रखने वाला, उसको हम क्या कहते हैं? तो देखो ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको भी आप नोट करके चलो। 200 का देखो राइट ऑप्शन होगा option D, omnipotent. Possessing unlimited powers is, uh, is called omnipotent, option D correct. अगले क्वेश्चन की बात करें, अच्छा यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बता दो। ये क्वेश्चन देखो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो वो क्वेश्चन कौन सा है? तो वो है घरेलू। घरेलू का आपको विलोम शब्द नीचे कमेंट करना है। घरेलू का विलोम शब्द क्या होगा ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। अच्छा कुछ और क्वेश्चन भी मैं आपको दे देता हूँ, जैसे आप नगर, नगर, नगर का आपको जो है तो नीचे नगर का विशेषण क्या होगा ये भी आप नीचे कमेंट करके बता दो। एक तो मैंने आपको बताया घरेलू का, घरेलू का विलोम शब्द आप नीचे कमेंट करके बताओ, और एक नगर का जो है तो विशेषण आप नीचे कमेंट करके बता दो। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 191 है, अभिमान का विलोम क्या होगा। अब देखो अभिमान का विलोम क्या होगा, तो ये होगा नम्रता, ऑप्शन ए करेक्ट। अगला क्वेश्चन, जो रोका न जा सके के लिए एक शब्द क्या होगा, वाक्यांश के लिए एक शब्द। सो 192 का ऑप्शन डी करेक्ट, अव्याहत, ऑप्शन डी करेक्ट। अगले क्वेश्चन की बात करें, कोसों दूर होना मुहावरे का क्या अर्थ होगा। अब देखो कोसों दूर होना मुहावरे का अर्थ होगा पूरी तरह बचे रहना, ऑप्शन ए करेक्ट। अगला क्वेश्चन, यथा संख्या में कौन सा समास होगा। अब देखो यथा संख्या में कौन सा समास होगा, सो 194 का ऑप्शन डी करेक्ट, अव्ययी भाव समास यहाँ पर होगा, ऑप्शन डी करेक्ट। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 195 है, रामायण का संधि विच्छेद क्या होगा। अब देखो रामायण का संधि विच्छेद होगा option B Ram plus Ayan, option B यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है इंग्लिश सेक्शन से related, which of the following is a correct sentence. So correct sentence आपको यहाँ पर बताना है। सो करेक्ट सेंटेंस यहाँ पर है option B, it is B, it has been raining since morning, option B यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला हमारा फिल इन द ब्लैंक्स से रिलेटेड है, it is dash useful book. So 197 का option A correct, it is a useful book, option A correct. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा 198 है, the rebellion was put dash in no time. So 198 का option C correct, the rebellion was put down in no time, option C correct. अगला, work hard dash you should fail, work hard lest you should fail, option B देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, I can not put up this insult. So देखो 200 का option C correct, I can not put up with this insult, option C यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखो गाइस ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है, अगर आपको ऐसी ही और वीडियोस चाहिए तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको करना है वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट करके हमको बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.